जो शादीशुदा जवान घर और पत्नी से दूर रहते हैं, उनमें कई ऐसे भी होते हैं जो घरवाली को भूल बाहर वाली ढूँढने लगते हैं। कुछ इसमें कामयाब भी हो जाते हैं, लेकिन कभी कभी यह गलती इतनी भारी पड़ती है कि जान के लाले पड़ जाते हैं। किरण और आनंद के मामले में भी ताजनगरी आगरा। आगरा ताजमहल के लिए ही प्रसिद्ध नहीं है। बस लोगों के देखने का अपना अपना नजरिया है, क्योंकि ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो आगरा को जूतों के लिए भी जानते हैं। बड़ी कंपनियाँ अपने ब्रांड के जूते यहीं बनवाती हैं। राम सिंह एक बड़ी जूता कंपनी में काम करते थे। उनका घर आगरा प्रकाश नगर पथवारी बस्ती में था। राम सिंह के परिवार में उनकी पत्नी सरोज तीन बेटियाँ थीं। बेटा एक ही था सागर। 2007 में राम सिंह ने बड़ी बेटी लता का विवाह फिरोजाबाद के गाँव हुमायूंपुर निवासी शशि पंडित से कर दिया। इकलौता बेटा सागर जूता फैक्ट्री में जूतों के लिए चमड़ेड़ की कटिंग का काम करता था। विवाह की उम्र हो गई तो 2012 में राम सिंह ने सागर का विवाह कर दिया। विवाह के बाद उसके दो बच्चे हुए। 2014 में सागर का बाइक से एक्सीडेंट हो गया, जिसमें उसकी दाईं आँख में चोट लगी, जिससे उसकी आँख खराब हो गई, उसे नकली आँख लगवानी पड़ी। अपने इकलौते बेटे सागर की ऐसी हालत देखकर राम सिंह भी बीमार पड़ गए। वह तनाव में रहने लगे। नतीजा यह निकला कि वह हाइपरटेंशन के मरीज हो गए और उन्हें घर में रहने को मजबूर होना पड़ा। दूसरी ओर सागर ठीक होकर काम पर जाने लगा। लेकिन बड़े परिवार में अकेले उसकी आय से क्या होता? घर के खर्चे, किरण की पढ़ाई का खर्च, पिता की दवाई का खर्च अलग, ऐसे में वह धीरे धीरे कर्ज में डूबने लगा। इसी बीच राम सिंह की मृत्यु हो गई। राम सिंह की मौत के बाद एक समय वह भी आया जब सागर को अपना घर बेचने की सोचनी पड़ी। सागर ने मकान बेचकर कर्जे चुकाए। आठ माह किराए पर रहने के बाद उसने अपने पहले मकान के पास ही मकान ले लिया। उस मकान में दो ही कमरे थे। जगह की कमी की वजह से सागर ने देवनगर नगला छुआ में किराए का एक और कमरा ले लिया। वहाँ वह अपनी पत्नी व बच्चों के साथ रहने लगा। सागर की माँ सरोज घरों में झाड़ू पोछे का काम करके घर का खर्च चलाने लगी। सागर की बहन किरण ने जीजान से पढ़ाई की। बीए करने के बाद उसने बीएड भी कर लिया। आनंद उर्फ अतुल किरण की बड़ी बहन लता की ससुराल के पास रहता था। पैंतीस वर्षीय अतुल न केवल शादीशुदा था, बल्कि उसके तीन बच्चे भी थे। बीएससी पास आनंद खुराफाती दिमाग का था। उसने फिरोजाबाद में फाइनेंस कंपनी खोली और लोगों को लालच देकर खूब लूटा। जब लोग उसे तलाशने लगे तो वह आगरा भाग आया था। आनंद ने लता के पति शशि से कहा कि उसे कहीं नौकरी पर लगवा दे। शशि उसे अच्छी तरह जानता था कि वह किस तरह का इंसान है, फिर भी उसकी मदद की।
शशि ने उसे आगरा के एक डॉक्टर के यहाँ नौकरी पर लगवा दिया। इसके बाद आनंद ने बदल बदल कर दो तीन जगह और नौकरी की। फिर वह थाना जगदीशपुरा के घड़ी भदौरिया स्थित खुशी नेत्रालय में बतौर कंपाउंडर काम करने लगा। नेत्रालय में बने कमरे में ही वह रहता भी था। आनंद की तलाश में घर में घुस आनंद ने शशि पंडित की ससुराल यानी किरण के घर आना जाना शुरू कर दिया। वहां वह किरण से मिलने आता था। सांवले रंग की किरण आकर्षक नयन नक्श वाली नवयुवती थी। सांचे में ढल्ला उसका बदन किसी मूर्तिकार के हाथों का अद्भुत नमूना जान पड़ता था। पच्चीस वर्षीय किरण पूरी तरह जवान हो गई थी। उसका पूरा यौवन खिलकर महकने लगा था। उसके ख्यालों में भी सपनों का राजकुमार दस्तक देने लगा था। अकेले बिस्तर पर पड़ी वह उसके ख्यालों में ही खोई रहती थी। सोचते सोचते कभी हंसने लगती थी तो कभी लजा जाती थी। वह उम्र के उस पायदान पर खड़ी थी जहां ऐसा होना स्वाभाविक था। आनंद की नजर किरण पर पड़ी तो वह उस पर आसक्त हो गया। किरण के परिवार के बारे में वह सब कुछ जान गया था। ऐसे में वह किरण को अपने प्रेम जाल में फंसाने के जतन करने लगा। यह सब जानते हुए भी कि वह विवाहित है और किरण अविवाहित। आनंद ने अपने विवाहित होने की बात किरण और उसके घर वालों को नहीं बताई थी। जब भी वह किरण के पास आता तो उसके आगे पीछे मंडराता रहता। उसकी यह हरकत किरण से छिपी न रह सकी। किरण उसका विरोध नहीं कर सकी, क्योंकि कहीं न कहीं आनंद भी उसे पसंद आ गया था। दोनों के दिलों में प्रेम की भावना जन्म ले रही थी, लेकिन दोनों ने अपनी भावनाओं को जाहिर नहीं होने दिया था। एक दिन किरण जब बाजार जाने के लिए बाहर निकली तो आनंद ने रास्ते में रोककर उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। किरण ने उसकी दोस्ती सहर्ष स्वीकार कर ली। दोनों की दोस्ती परवान चढ़ने लगी। दोनों साथ घूमते और मटर गश्ती करते। इससे दोनों में हद से ज्यादा अपनापन और घनिष्ठता आ गई। दोनों में से अगर कोई एक न मिलता तो दूसरे को अच्छा नहीं लगता था। चेहरे से जैसे खुशी की रेखाएं ही मिट जाती थीं। दोनों की आंखें एक दूसरे को एहसास कराने लगीं कि वे एक दूसरे से प्यार करने लगे हैं। लेकिन इस एहसास के बावजूद दोनों यह दर्शाते थे जैसे उनको कुछ पता ही नहीं है। दोनों को एक दूसरे की बहुत चिंता रहती थी। अब जरूरत थी तो इस प्यार को शब्दों में पिरोकर इजहार कर देने की। आनंद ने अपने प्यार का इजहार करने के लिए प्रेम पत्र लिखने की सोची। वह किरण के सामने कहने से बचना चाह रहा था और मोबाइल पर प्रेम की बात कहने में मजा नहीं आता। इसलिए प्रेम पत्र में वह अपने जज्बातों को शब्दों में पिरोकर किरण तक पहुंचाना चाहता था, जिससे किरण उसके लिखे एक एक शब्द में छिपे प्रेम को दिल से समझ सके।
उसने बड़े आराम से एक प्रेम पत्र लिखा। जब वह किरण से मिला तो प्रेम पत्र चुपचाप उसके पर्स में रख दिया। किरण ने जब घर जाकर पर्स खोला तो उसे पत्र रखा दिखा। उसने पत्र पढ़ा। जैसे जैसे वह पत्र पढ़ती जा रही थी वैसे वैसे उसके दिल में भी प्यार का जोश हिलोरे मार रहा था। वह तो इसी इंतजार में थी कि आनंद कब उससे प्यार का इजहार करे। आनंद ने प्रेम का इजहार कर दिया था, लेकिन किरण यह सब उसके मुंह से सुनना चाहती थी, इसलिए उसने पत्र का जवाब नहीं दिया। जब पत्र का जवाब नहीं मिला तो आनंद बेचैन हो उठा। अगर किरण पत्र पढ़कर नाराज होती तो उससे संबंध खत्म कर लेती, लेकिन उसने ऐसा भी नहीं किया। एक दिन आनंद किरण की आंखों में आंखें डालकर बोला, किरण, मेरा दिल तुम्हारे पास है। क्या? आश्चर्य में किरण के मुंह से यह शब्द निकला तो आनंद तुरंत बात बदलते हुए बोला, मेरा मतलब है कि मेरा दिल एक फिल्म देखने का है। फिल्म की मैटिनी शो की दो टिकटें मेरे पास हैं। आज फिल्म देखने चलते हैं, चलोगी? क्यों नहीं चलूंगी, वैसे भी पहली बार फिल्म दिखाने के लिए ले जा रहे हो। किरण की बात सुनकर आनंद मुस्कुराया। फिर दोनों फिल्म देखने सिनेमाघर पहुंच गए। फिल्म शुरू हो गई, लेकिन आनंद का दिल फिल्म देखने के बजाय किरण से प्यार करने को मचल रहा था। कुछ नहीं सूझा तो उसने अपना हाथ किरण के हाथ पर रख दिया और उसके हाथ को धीरे धीरे सहलाने लगा। किरण ने सोचा कि शायद वह अंधेरे का फायदा उठाकर उससे प्यार का इजहार करना चाहता है, इसीलिए वह फिल्म दिखाने लाया है। जब काफी देर तक आनंद कुछ नहीं बोला तो किरण झुंझला उठी। इंटरवल होते ही वह आनंद से बोली, अन्नू चलो, अब मेरा मन फिल्म देखने का नहीं कर रहा है, कहीं और चलते हैं। आनंद को पहली बार किसी ने प्यार का नाम दिया था, अन्नू। उसे किरण पर बहुत प्यार आ रहा था। इस पर आनंद उसके साथ तुरंत बाहर आ गया। थोड़ी देर बाद दोनों एक बाग में बैठे हुए थे। किरण का धैर्य जवाब दे गया था। वह आनंद से बोली, अन्नू, मुझे न जाने क्यों लगता है कि कई दिनों से तुम मुझसे कुछ कहना चाहते हो, लेकिन संकोचवश कह नहीं पा रहे हो। किरण ने यह बात आनंद की आंखों में आंखें डालकर कही थी। इससे आनंद का हौसला बढ़ा तो वह बोला, किरण, मैंने कई बार तुम तक अपने दिल की बात पहुंचाई, लेकिन तुमने जवाब देना उचित न समझा। यह भी तो हो सकता है कि मेरा मन उस बात को तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हो। यह सुनकर आनंद चौंका। उसे उम्मीद की एक किरण दिखी तो उसने उत्साहित होकर किरण का हाथ थाम लिया। किरण, मैं तुम्हें प्यार करने लगा हूं। यही बात मैं तुमसे कहने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तुम्हारी तरफ से कोई जवाब न मिलने की वजह से मैं बेचैन था। अब मेरी मोहब्बत का आईना तुम्हारे हाथों में है। चाहो तो उसमें अपना अक्स देखकर मेरी जिंदगी संवार दो, या उसको चकनाचूर करके मेरी सांसों की डोर तोड़ दो।
फैसला कर लो, तुम्हें क्या करना है? आनंद के प्रेम की गहराई देखकर किरण के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। वह अपना दूसरा हाथ आनंद के हाथ पर रखती हुई बोली, अन्नू, मैं भी तुम्हें बहुत चाहती हूँ। मैं यह बात जान चुकी थी कि तुम भी मुझसे प्यार करते हो, लेकिन जुबां से प्यार का इजहार करने के बजाय तुम दूसरे तरीके अपना रहे थे। इससे मेरी झुंझलाहट बढ़ती जा रही थी। यह कोई जरूरी नहीं कि प्यार का इजहार जुबां से किया जाए, वह किसी भी तरीके से किया जा सकता है। यह अलग बात है कि तुम्हारे दिल में जुबां से इजहार सुनने की चाहत छिपी थी, लेकिन तुम्हारे जवाब न देने से मेरी कई रातें जागते हुए बीती। आनंद ने एक पल में अपने दिल की तड़प को बयान कर दिया। खैर, जो हुआ सो हुआ, अब आगे से कोई गलती नहीं होगी, प्लीज मुझे माफ कर दो। किरण ने इतनी मासूमियत से कहा कि आनंद ने मुस्कुराते हुए उसे सीने से लगा लिया। सीने से लगते ही किरण ने भी प्यार में डूबकर अपनी आंखों के पर्दे गिरा दिए। दोनों एक अजीब सा सुकून महसूस कर रहे थे। वहां कुछ देर और रुक कर दोनों वापस लौट आए। प्यार का जादू इसके बाद तो दोनों के प्यार को मानो पंख ही लग गए। मिलने के लिए आनंद के पास वैसे ही जगह नहीं थी। जिस नेत्रालय में वह रहता था उसके अलावा उसका कोई ठिकाना नहीं था। एक दिन उसने नेत्रालय के उसी कमरे में जिसमें वह रहता था, उसने किरण के जिस्म से आनंद लेने का मन बना लिया। वह दिन भी आ गया जब आनंद ने प्यार के पलों में किरण को बहका लिया और उसके जिस्म से अपने जिस्म का मेल करा दिया। दोनों के मन के साथ साथ तन भी मिल गए। किरण के तन को पाकर आनंद काफी खुश था। इसके बाद तो यह मिलन बार बार दोहराया जाने लगा। 2016 में आनंद ने खुशी नेत्रालय में किरण की भी नौकरी लगवा दी। अब हर समय किरण और आनंद एक दूसरे के साथ होते। उनकी मोहब्बत परवान चढ़ती रही। एक वर्ष बीतते बीतते दोनों के संबंध की जानकारी किरण की मां सरोज को हो गई। यह पता लगते ही उन्होंने किरण की नौकरी छुड़वा दी, लेकिन किरण फिर भी आनंद से मिलती रही। किरण तो सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि आनंद उससे प्यार का नाटक कर रहा है। शादी का झांसा देकर वह उसके जिस्म से खेल रहा है। इस बीच किरण से विवाह के लिए कई रिश्ते आए, लेकिन उसने मना कर दिया। उसके चक्कर में उसकी छोटी बहन कविता का विवाह भी नहीं हो सकता था। किरण की मां सरोज व भाई सागर को मथुरा का एक अच्छा परिवार मिल गया। उस परिवार का लड़का दिल्ली में रहकर सोफे बनाने का काम करता था। उस लड़के व उसके परिवार को कविता पसंद आ गई। परिवार अच्छा होने की वजह से सरोज ने उस युवक से अपनी बेटी कविता की कोर्ट मैरिज करा दी। यह पिछले साल नवंबर की बात है।
इधर किरण अब जब भी आनंद से मिलती तो विवाह करने की जिद करती। अब आनंद के लिए किरण को समझाना मुश्किल होने लगा। इसे लेकर वह तनाव में रहने लगा। कोरोना वायरस का प्रकोप पूरे विश्व में फैला हुआ था। उससे बचाने के लिए भारत सरकार ने देश में लॉकडाउन कर रखा था। उत्तर प्रदेश की बात करें तो ताज नगरी आगरा में कोरोना संक्रमितों की संख्या सबसे अधिक थी। 21 अप्रैल की रात 9 बजे आगरा के थाना लोहामंडी क्षेत्र के हसनपुरा में रहने वाले वरुण प्रजापति ने गजानन नगर में रहने वाली डॉक्टर गरिमा बंसल के घर के पास एक कार्टन बॉक्स पड़ा देखा। आश्चर्य की बात यह थी कि वह बॉक्स सफेद चादर में बंधा हुआ था। वरुण ने आसपास के लोगों को बुलाया। लोगों के आने पर तरह तरह की बातें होने लगीं। यह रहस्य जानने को सभी बेकरार थे कि बॉक्स में है क्या। पता चला कि वह कार्टन बॉक्स दोपहर में वहां नहीं था। शाम को अंधेरा घिरने पर किसी ने उसे वहां डाला होगा। मामला संदिग्ध होने पर वरुण ने एक एक दो नंबर पर कॉल करके पुलिस को सूचना दे दी। सूचना मिलते ही एसपी सिटी रोत्रे बोहन प्रसाद व शाहगंज थाना पुलिस मौके पर पहुंच गई। जहां बॉक्स मिला था वहां से महज एक किलोमीटर की दूरी पर थाना शाहगंज था। इंस्पेक्टर सत्येंद्र राघव ने वहां पहुंचने के बाद एक पुलिसकर्मी को पीपीई किट पहनाकर दो फुट का वह कार्टन बॉक्स खुलवाया। बॉक्स खुलने पर उसमें एक युवती की लाश मिली। मृतका की उम्र लगभग 25 से 26 वर्ष रही होगी। उसके गले पर दबाने के निशान थे। मृतका ने नीले रंग का सलवार सूट पहन रखा था। उसके पैर दुपट्टे से बंधे हुए थे। दाएं हाथ पर किरण लिखा था। बॉक्स पर जो चादर बंधी थी और वह बॉक्स किसी अस्पताल के लग रहे थे। बॉक्स दवाइयों में इस्तेमाल होने वाला था। चादर भी अस्पतालों में बिछाई जाने वाली थी। इससे लगा कि हत्यारे का कनेक्शन किसी हॉस्पिटल से है। एक किलोमीटर तक के अस्पतालों की जानकारी एकत्र की गई तो ऐसा कोई हॉस्पिटल नहीं मिला। मृतका की लाश के फोटो भी कोई नहीं पहचान पाया। मृतका की शिनाख्त नहीं हो पाई तो इंस्पेक्टर सत्येंद्र राघव ने लाश को मार्चरी में रखवा दिया। फिर थाने आकर उन्होंने वरुण प्रजापति से लिखित तहरीर ली और अज्ञात के विरुद्ध भादंवी की धारा 302 स्लैश 2001 के तहत मुकदमा दर्ज करा दिया। वह अभागी किरण ही थी। अगले दिन एक महिला अपने बेटे के साथ शाहगंज थाने पहुंची और अपना नाम सरोज व बेटे का नाम सागर बताया। उन दोनों के अनुसार वे लाश मिलने की बात सुनकर थाने पहुंचे थे। सरोज की बेटी किरण घटना वाले दिन सुबह दस बजे घर से निकली थी, लेकिन वापस नहीं लौटी थी।
इंस्पेक्टर सत्येंद्र राघव ने उन्हें लाश का फोटो दिखाया तो सरोज रो पड़ी। वह लाश उसकी बेटी किरण की ही थी। शिनाख्त होने पर इंस्पेक्टर राघव ने उनसे किरण के बारे में पूछताछ की, लेकिन सरोज ने कुछ भी ऐसा नहीं बताया जो पुलिस के काम का होता। वह किरण के प्रेम संबंधों को बदनामी के डर से छिपा गई। इंस्पेक्टर राघव ने बॉक्स मिलने के स्थान की सीसीटीवी फुटेज खंगालनी शुरू की। सीसीटीवी फुटेज में एक व्यक्ति बाइक पर पीछे बॉक्स रखे आता दिखाई दिया। उस इलाके की पूरी सीसीटीवी फुटेज देखते हुए इंस्पेक्टर राघव खुशी नेत्रालय तक पहुंच गए। लॉकडाउन की वजह से नेत्रालय बंद चल था, लेकिन उन्हें यह जानकारी मिल गई कि उस नेत्रालय में कोई रहता है। वह नेत्रालय पहुंचे तो आनंद ने गेट खोला। पुलिस को वहां आया देखकर वह चौंका और भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस से बचकर भाग नहीं पाया। पुलिस को उसकी हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक भी वहीं खड़ी मिल गई। यह वही बाइक थी जिस पर आनंद बॉक्स रखकर फेंकने ले गया था। उसके पास से किरण की पासबुक और आधार कार्ड भी बरामद हो गए। थाने लाकर जब आनंद से सख्ती से पूछताछ की गई तो वह टूट गया और हत्या की वजह बता दी। किरण ने शादी करने की बात को लेकर आनंद का जीना हराम कर दिया था। दिन रात बस एक ही रट कि शादी कर लो। जबकि आनंद पहले से ही शादीशुदा था, वह तो उसके साथ खेल रहा था। ऐसे में शादी करने का तो सवाल ही नहीं उठता था। 21 अप्रैल की सुबह 10 बजे किरण घर से अपनी मां से कहकर निकली कि वह आनंद से मिलने जा रही है। किरण सीधे वहां से खुशी नेत्रालय पहुंची। लॉकडाउन की वजह से नेत्रालय बंद था, लेकिन आनंद अंदर अपने कमरे में मौजूद था। आनंद और किरण बैठकर बात करने लगे। बात बात में ही शादी को लेकर दोनों में विवाद होने लगा। दोपहर साढ़े बारह बजे आनंद ने प्लास्टिक की रस्सी से किरण का गला घोंट दिया, जिससे किरण की मौत हो गई। आनंद ने किरण के पैरों को उसके दुपट्टे से बांध दिया, फिर नेत्रालय में रखे एक दो फुट के कार्टन बॉक्स और सफेद चादर को उठा लाया। कार्टन बॉक्स में आंखों के लेंस आते थे। उस बॉक्स में उसने किसी तरह किरण की लाश को ठूंसा और कार्टन बंद करके उसे उसी प्लास्टिक की रस्सी से बांध दिया जिससे उसने किरण का गला घोंटा था। इसके बाद कार्टन बॉक्स को सफेद चादर से बांधकर रख दिया और रात होने का इंतजार करने लगा। वह साढ़े सात घंटे लाश को अपने कमरे में रखे रहा। रात आठ बजे उसने बॉक्स को अपनी हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक पर रखा और गजानन नगर में डा गरिमा बंसल के घर के पास डाल दिया। फिर वहां से चला आया, लेकिन उसका गुनाह छिप न सका और पकड़ा गया।
इंस्पेक्टर सत्येंद्र राघव ने आवश्यक कानूनी लिखा पढ़ी करने के बाद अतुल कुमार उर्फ आनंद को न्यायालय में पेश किया, जहां से उसे न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया गया। नए साल का पहला दिन हर किसी के लिए खास होता है। तरुण के लिए इस साल का पहला दिन कुछ ज्यादा ही खास था, क्योंकि इस दिन उसकी प्रेमिका मेघा उसे अपना सब कुछ सौंप देने वाली थी। मेघा के बारे में सोच सोच कर तरुण पर तरुणाई सवार होती जा रही थी। दिसंबर 2018 के आखिरी दिन उसने गिन गिन कर कैसे काटे थे, यह वही जानता था। जवानी की दहलीज की सीढ़ियां चढ़ रही मेघा बेहद खूबसूरत और छरहरी थी, साथ ही इतनी सेक्सी भी कि उससे अपने यौवन का भार उठाए नहीं उठता था। यही हाल 24 वर्षीय तरुण का भी था, जिसके लबों पर बरबस ही यह गाना रह रह कर आ जाता था। उम्र ही ऐसी है कुछ, ये तुम किसी से पूछ लो। एक साथी की जरूरत होती है हर एक को। पहली जनवरी को तरुण पर्वतों से टकराने नहीं, बल्कि एक ऐसा पर्वत चढ़ने जा रहा था जिसकी ख्वाहिश हर एक युवा को होती है। फिर उसे तो बगैर कोई खास कोशिश किए अपनी प्रेमिका से सब कुछ मिलने जा रहा था। उसके पांव जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। सुबह जब दुनिया भर के लोग नए साल के जश्न की तैयारियों में लगे थे, तब तरुण खास तौर से सज संवर कर घर से निकला। उस दिन मोबाइल पर मेघा से उसकी कई बार बात हुई थी। उससे मिलने को बेचैन तरुण हर बार घुमा फिराकर यह जरूर कंफर्म कर लेता था कि मेघा का सेक्सी पार्टी देने का मूड कहीं बदल तो नहीं गया। हर बार जवाब उम्मीद के मुताबिक मिलता तो उसका हलक सूखने लगता और सीने में दिल की धड़कन बढ़ जाती। तरुण खुद भी कम हैंडसम नहीं था। लंबे चेहरे पर हल्की सी दाढ़ी और सिर पर घने घुंघराले बालों वाले तरुण के पास किसी चीज की कमी नहीं थी। अपने माता पिता का इकलौता और लाडला बेटा था वह, जिसे काम भी अच्छा मिल गया था। वह बिलासपुर की ट्रैफिक पुलिस के लिए सीसीटीवी कैमरे ठेके पर चलाता था, जिससे उसे खासी आमदनी हो जाती थी। सुबह ही सज संवर कर तैयार हो गए तरुण ने मां राजकुमारी को पहले ही बता दिया था कि साल का पहला दिन होने के चलते काम ज्यादा है, इसलिए वह आज थोड़ी देर से आएगा। राजकुमारी ने अपने पति शांतनु के साथ दोपहर तक तरुण का इंतजार किया, लेकिन खाने के तयशुदा वक्त पर वह नहीं आया तो उन्होंने उसके मोबाइल पर फोन किया, लेकिन हर बार उनके हाथ निराशा ही लगी, क्योंकि तरुण का फोन बंद था। पति पत्नी दोनों ने बेटे को हर संभव जगह पर देखा, लेकिन वह नहीं मिला तो वे चिंतित हो उठे। बात थी भी कुछ ऐसी कि उनका चिंतित होना स्वाभाविक था, इसलिए सूरज ढलने से पहले तक दोनों ने तरुण को ढूंढा और जब उसकी कोई खबर नहीं मिली तो दोनों रात दस बजे सरकंडा थाने जा पहुंचे और बेटे की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखा दी। यहां तक बात सामान्य थी, लेकिन जब राजकुमारी ने प्रभात चौक निवासी अपनी ही पड़ोसन बेबी और उसके पति बालाराम मांडले पर तरुण के अपहरण का शक जताया तो पुलिस वालों का माथा ठनका।
पुलिस वालों का माथा ठनकने के पीछे ठोस वजह भी थी, जो शुरुआती जांच और पूछताछ में ही सामने आ गई थी। यह वजह तरुण के अपहरण से ज्यादा महत्वपूर्ण और दिलचस्प थी, साथ ही चिंताजनक भी। हुआ यूं था कि कुछ साल पहले बेबी प्रभात चौक चिंगराजपुरा में रहने आई थी। उसका घर शांतनु रातड़े के घर से लगा हुआ था। चालीस साल की बेबी तीन जवान होते बेटों की मां थी। उसके भरे पूरे और गदराए बदन को देख शायद ही कोई मानता कि वह चालीस साल की है, लेकिन यह मीठा सच था। एक प्राइवेट अस्पताल में काम करने वाली बेबी मांडले की खूबसूरती और जिस्मानी कसावट किसी सबूत की मोहताज नहीं थी। अपनी इस नई पड़ोसन पर शांतनु खुद को मर मिटने से रोक नहीं पाया और जल्द ही दोनों में शारीरिक संबंध बन गए। यह सब अचानक नहीं हुआ, बल्कि दोनों परिवारों में पहले निकटता बढ़ी और फिर सभी सदस्य एक दूसरे के यहां आने जाने लगे। शांतनु बेबी के चिकने जिस्म की ढलान पर फिसला तो शुरुआती मौज के बाद जल्दी ही दुश्वारियां भी पेश आने लगीं। शांतनु और बेबी का वक्त बेवक्त मिलना दोनों के घर वालों, खास तौर से बेटों को रास नहीं आया तो निकटता की जगह कलह ने ले ली। अधेड़ उम्र के शांतनु और बेबी के रोमांस के किस्से चिंगराजपुरा में चटखारे लेकर कहे सुने जाने लगे, लेकिन उन दोनों पर जघनसाई और कलह का कोई खास फर्क नहीं पड़ा। दोनों एक दूसरे में समा जाने का मौका कब कैसे निकाल लेते थे, इसकी हवा भी किसी को नहीं लगती थी। घर वालों का ऐतराज बढ़ने लगा तो इन अधेड़ प्रेमियों ने सबको चौंकाते हुए साथ रहने का फैसला ले लिया। पत्नी बेबी का यह रूप देख उसका पति बालाराम अपने बेटों को लेकर राजकिशोर यानी आर डॉट के नगर में जाकर रहने लगा। राजकुमारी भी तरुण को लेकर पति से अलग रहने लगी। उधर शांतनु और बेबी बिना शादी किए पति पत्नी की तरह साथ रहने लगे, जिनकी मौज मस्ती के सारे बैरियर खुद उनके रास्ते से हट गए थे। हालांकि जब भी राजकुमारी और बेबी मोहल्ले में आमने सामने पड़ जाती तो उनमें खूब कलह होती थी। दोनों बीवियों की इस लड़ाई से शांतनु कोई वास्ता नहीं रखता था। उसका मकसद तो बेबी का शरीर था, जिस पर अब उसका पूरी तरह मालिकाना हक था। इसी दौरान तरुण को सिविल लाइंस थाने में यातायात पुलिस के सीसीटीवी का काम मिल गया तो उसकी इमेज भी एक पुलिस वाले की बन गई। यह दीगर बात थी कि वह सिर्फ डाटा रिकॉर्ड करने का काम करता था। तरुण की गुमशुदगी से इस कहानी का गहरा ताल्लुक है। यह पुलिस वालों को उस वक्त और समझ आ गया जब उनकी जानकारी में यह बात भी आई कि बेबी और शांतनु कुछ दिनों तक साथ साथ रहे थे।
बाद में दोनों अपने अपने घरों को लौट आए थे। दरअसल दोनों का जी एक दूसरे से भर गया था या कोई और वजह थी, यह तो किसी को नहीं पता। लेकिन बात तब गंभीर लगी जब पिछले साल सितंबर में बेबी के बड़े बेटे नीलेश मांडले की लाश संदिग्ध अवस्था में बिलासपुर कोटा रेलवे लाइन पर मिली। बेबी को शक था कि कहीं तरुण ने उससे बदला लेने के लिए नीलेश की हत्या कर या करवा न दी हो, जबकि पुलिस की जांच में इसे खुदकुशी माना गया था। इससे बेबी को लगा कि नीलेश के पुलिस से नजदीकी संबंध होने के बेबी को शक था कि कहीं तरुण ने उससे बदला लेने के लिए नीलेश की हत्या कर या करवा न दी हो, जबकि पुलिस की जांच में इसे खुदकुशी माना गया था। इससे बेबी को लगा कि नीलेश के पुलिस से नजदीकी संबंध होने के चलते पुलिस वाले मामले को खुदकुशी करार देकर दबा रहे हैं। इस बारे में उसने शांतनु से बात की तो शांतनु ने अपने बेटे तरुण का पक्ष लिया। इससे बेबी और ज्यादा तिलमिला उठी। उसे लगा कि बाप बेटे दोनों उसे बेवकूफ बना रहे हैं। शांतनु की चाहत उसके शरीर तक ही सीमित है, उसे नीलेश की मौत से कोई लेना देना नहीं है। नीलेश की जगह अगर तरुण मरा होता तो उसे समझ आता कि जवान बेटे को खो देने का दर्द क्या होता है। जिस तरह दोनों अपने अपने परिवार से अलग हुए थे, इस मसले पर विवाद होने के बाद अपने अपने घरों को कुछ इस तरह लौट गए मानो कुछ हुआ ही ना हो। शांतनु राजकुमारी और तरुण के पास अपने घर चला गया और बेबी बालाराम और दोनों बेटों के पास चली गई। तरुण के गायब होने का इस कहानी से संबंध जोड़ते हुए पुलिस ने तफ्तीश शुरू की और दूसरे दिन सुबह को बेबी और बालाराम को थाने बुला लिया। जब दोनों से तरुण के बाबत पूछताछ की गई तो उन्होंने अनभिज्ञता जाहिर की कि उन्हें इस बारे में कुछ नहीं पता। चूंकि दोनों सच बोलते लग रहे थे, इसलिए पुलिस वालों ने उन्हें जाने दिया। लेकिन तरुण का अभी तक कहीं अता पता नहीं था। अब तक किसी को उसके और मेघा के प्रेम प्रसंग के बारे में कुछ मालूम भी नहीं था। अगर वह किसी हादसे का शिकार हुआ होता तो अब तक उसका पता चल जाता, लेकिन पूछताछ और जांच में ऐसी कोई बात या घटना सामने नहीं आई थी जो तरुण से ताल्लुक रखती हो। लेकिन जांच के दौरान पुलिस वालों को पता चला कि तरुण आखिरी बार मेघा गोयल के साथ दिखा था, जो लिंगियाडीह की रहने वाली थी। पूजा और इमरान नाम के दो गवाहों ने इस बात की पुष्टि की थी कि मेघा एक जनवरी की दोपहर तरुण की बाइक पर सवार होकर उसके साथ और के नगर की तरफ जाती हुई दिखी थी। मेघा तक पहुंचने के लिए पुलिस ने मोबाइल फोनों का सहारा लिया। तरुण के फोन की कॉल डिटेल्स निकालने पर पता चला कि पहली जनवरी को उसकी एक खास नंबर पर ज्यादा और काफी लंबी बातें हुई थीं, लेकिन यह नंबर उसने सेव नहीं किया था। तरुण का मोबाइल नंबर ट्रेस करने पर पता चला कि उसकी लोकेशन दोपहर दो बजे से लेकर शाम छह बजे तक और के नगर में थी।
बाद में उसकी लोकेशन कोटा की मिली, जो बिलासपुर से 30 किलोमीटर दूर है। पुलिस वालों ने बेबी और बालाराम को पूछताछ के बाद जाने तो दिया, लेकिन दोनों पर शक बरकरार था। तरुण के फोन के इस अज्ञात नंबर और बेबी के फोन की लोकेशन एक साथ मिल रही थी। यह बात इस लिहाज से खटके की थी कि कहीं यह नंबर बेबी का ही तो नहीं है। इधर तरुण की गुमशुदगी की चर्चा पूरे बिलासपुर और छत्तीसगढ़ में होने लगी थी। अब तक यह भी साफ हो गया था कि तरुण आखिरी बार कोटा में था, लेकिन किस हालत में यह पता नहीं चल पा रहा था। मेघा के फोन के सहारे पुलिस ने उसे धर दबोचा तो एक नई सनसनीखेज और रोमांचक कहानी इस तरह सामने आई। शुरू में मेघा ने यह तो मान लिया कि तरुण उसके साथ था, लेकिन उसने यह कहते पुलिस को गुमराह करने की कोशिश भी की कि वह अपने घर चला गया था। लेकिन जल्दी ही वह पुलिस वालों के सामने टूट गई और तरुण की हत्या की बात स्वीकार ली। उसने हैरतअंगेज बात यह बताई कि कत्ल की इस वारदात में उसका साथ बेबी और बालाराम सहित उनके दो बेटों योगेश और अभिषेक ने भी दिया था। तरुण की हत्या की योजना बेबी ने ही बनाई थी, जो शांतनु से अलग होने के बाद से ही बदले की आग में जल रही थी। इसी दौरान उसे पता चला कि उसके बड़े बेटे नीलेश का प्रेम प्रसंग मेघा गोयल से था। दोनों साथ साथ पढ़ते थे। बेबी जब मेघा से मिली तो उसकी चंचलता देख उसकी बांछें खिल उठीं। बातों ही बातों में उसे पता चला कि मेघा भी नीलेश की मौत के बाद से खार खाए बैठी है और उसके हथियारों को सजा दिलाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। बेबी उसे यह विश्वास दिलाने में सफल हो गई कि तरुण ही नीलेश का हत्यारा है और वह भी उससे बदला लेना चाहती है। मेघा जब इस बाबत तैयार होती दिखी तो बेबी ने उससे वादा किया कि तरुण की मौत के बाद वह उसे घर की बहू जरूर बनाएगी, पर हत्या कैसे की जाए इसकी योजना बेबी ने मेघा को बता दी। साथ ही उसे एक सिम भी खरीद कर दे दिया। योजना के मुताबिक मेघा ने तरुण को फोन करने शुरू किए, लेकिन बात करने के बजाय वह हर बार रॉन्ग नंबर कहकर फोन काट देती थी। आवाज सुनकर ही तरुण ने अंदाज लगा लिया कि जिसकी आवाज इतनी खनक भरी है वह लड़की जरूर सुंदर होगी। धीरे धीरे यह रॉन्ग नंबर राइट नंबर में तब्दील हो गया और मेघा व तरुण लंबी लंबी बातें करने लगे। जब तरुण जाल में फंसने लगा तो बेबी ने मेघा को समझाया कि लोहा गर्म हो चुका है, अब चोट करने का वक्त आ गया है। चूंकि मिलने के लिए एकांत की जरूरत थी, इसलिए बेबी ने आरकेएस नगर में चार हजार रुपये महीने पर एक मकान किराए पर ले लिया। किसी गुरु की तरह मेघा को समझाते हुए बेबी ने मंत्र दिया कि सेक्स हर मर्द की कमजोरी होती है, इसलिए तुम अकेले में तरुण को अपने हुस्न की पूरी झलक दिखा देना, इससे उसकी प्यास और भड़केगी, लेकिन भूल कर भी उसकी प्यास बुझा मत देना। इसके बाद हम उसे जब जहां जैसे बुलाएंगे वह सिर के बल दौड़ा चला आएगा।
मेघा पहले एक होटल में तरुण से मिली तो वह अपनी खूबसूरत और सेक्सी टेलीफोनिक प्रेमिका को देखते ही पागल सा हो उठा। मेघा ने जब यह खबर बेबी को बताई तो उसने उससे कहा कि पहली जनवरी को तरुण को अकेले में मिलने के लिए बुलाए। इधर मेघा के हुस्न और इश्क के समंदर में ख्याली गोते लगा रहे तरुण को सपने में भी अंदाजा नहीं था कि वह उसके सौतेले भाई नीलेश की प्रेमिका है, जो उसकी मौत की स्क्रिप्ट लिख रही है और जिसकी डायरेक्टर बेबी है। कुछ दिन बातों में और बीते तो तरुण खुलकर मेघा से कहने लगा कि एक बार मेरी प्यास बुझा दो। इस पर मेघा ने उसे बताया कि वह इसके लिए तैयार है। उसने यह भी कहा कि इसके लिए नए साल का पहला दिन ठीक रहेगा। इशारों में नहीं, बल्कि उसने खुलकर तरुण को यह भी बता दिया कि वह किस्मत वाला है, क्योंकि इस दिन उसे तोहफे में कुंवारापन मिलेगा। इतना सुनना भर था कि तरुण की नींद, भूख प्यास सब गायब हो गई और वह बेसब्री से एक जनवरी का इंतजार करने लगा। उस दिन वह मां राजकुमारी से झूठ बोलकर मेघा से मिलने आर के नगर के सूने मकान में गया तो मेघा ने उसे सब्र रखने की बात कहकर कॉफी पिलाई, जिसमें उसने ढेर सारी नींद की गोलियां मिला दी थीं। तरुण यह सोच सोचकर खुश था कि जल्द ही मेघा का नग्न संगमरमरी जिस्म उसकी बाहों में मचल रहा होगा। दूसरी तरफ मेघा यह सोच सोचकर खुश हो रही थी कि आज वह अपने प्रेमी नीलेश की मौत का बदला लेगी। कॉफी पीने के बाद भी तरुण पर नींद की गोलियों का उतना असर नहीं हुआ जितना उसकी हत्या के लिए चाहिए था। बेकाबू हो आया तरुण अब शराफत भूलकर सेक्स करने पर आमादा हो गया था, इसीलिए मेघा ने चालाकी से उसे क्लोरोफार्म सुंघाकर बेहोश कर दिया। तरुण को तो पता भी नहीं चला होगा कि वह मेघा के नहीं बल्कि मौत के आगोश में है। तरुण की बेहोशी की खबर मेघा ने बेबी को दी तो वह पति बालाराम और दोनों बेटों योगेश व अभिषेक को लेकर आ गई। इन पांचों ने मिलकर बेहोश तरुण के हाथ पैर रस्सी से कसकर बांधे और मुंह पर टेप चिपका दी। बेहोश तरुण को अपनी कार में डालकर बेबी कोटा ले आई। कोटा के नजदीक बेबी का गांव अमने था। वहां पांच दिन पहले ही तरुण की कब्र खोदी जा चुकी थी। नए साल के पहले दिन लगभग शाम सात बजे इन पांचों ने मिलकर बेहोश तरुण को उस कब्र में जिंदा दफन कर दिया। इतना जानने के बाद पुलिस वालों के पास कानूनी खानापूर्तियां करना ही बाकी रह गया था। सभी को गिरफ्तार कर जब विस्तार से पूछताछ की गई तो इन्होंने बताया कि तरुण की चप्पलें, बाइक और मोबाइल फोन इन्होंने बिलासपुर से कोटा के रास्ते में अलग अलग जगहों पर फेंक दिए थे, जिन्हें पुलिस ने बाद में बरामद भी कर लिया। मेघा ने क्लोरोफार्म एक केमिस्ट की दुकान से खुद को बी फार्मा की छात्रा बताकर खरीदा था और मांगने पर अपना आइडेंटिटी कार्ड भी दिखाया था।
तीन जनवरी को पुलिस पांचों को लेकर अपने गांव गई, जहां उनकी बताई जगह को खोदा गया। पुलिस ने एसडीएम और तहसीलदार की मौजूदगी में तरुण की लाश बाहर निकाली, जो करीब चार फुट के गड्ढे में दफनाई गई थी। गड्ढा खोदकर तरुण की लाश निकालने में करीब दो घंटे लग गए। इस दौरान आसपास के गांवों के लोग भी इस सनसनीखेज और अजीबोगरीब हत्याकांड की खबर सुनकर वहां इकट्ठा हो गए थे। पंचनामा बनाने और दूसरी खानापूर्ति करने के बाद तरुण की लाश राजकुमारी और शांतनु को सौंप दी गई। पुलिस ने हत्या में इस्तेमाल की गई बेबी की मारुति कार भी जब्त कर ली। इस ब्लाइंड मर्डर की गुत्थी को सुलझाने में सरकंडा थाना in charge Santosh Jain, SI R A Yadav और विनोद वर्मा सहित head constable Nimoli Thakur, R Murli Bhargav, Atul Singh, Anoop Mishra, Reena Singh सहित साइबर सेल के सब इंस्पेक्टर प्रभाकर तिवारी, हेमंत आदित्य, नवीन एक्का और शकुंतला साहू का उल्लेखनीय योगदान रहा। चार जनवरी को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलासपुर की अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अर्चना झा और साइबर सेल के डीएसपी प्रवीण चंद्र राय जब तरुण हत्याकांड का खुलासा कर रहे थे, तब मीडिया वाले इस कहानी को किसी जासूसी उपन्यास की तरह सुन रहे थे। मामला था भी कुछ ऐसा, जिसमें एक व्यभिचारी पिता की दूसरी बीवी एकलौते बेटे की मौत की वजह बनी थी। साथ ही एक लड़की द्वारा फिल्मी स्टाइल में अपने प्रेमी की कथित हत्या का बदला लेने पर उतारू हो गई थी। लेकिन अब वह बजाय ससुराल के ससुराल वालों के संग ही जेल में है। इस वीडियो का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।